स्टूडेंट गुड मॉर्निंग। तो आज हम बात करते हैं गोलीय दर्पण के द्वारा परावर्तन। गोलीय दर्पण के परावर्तन के संबंध में हम लोग दर्पण समीकरण तो पढ़ लिया, परंतु गोलीय दर्पण यानी अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण द्वारा प्रकाश का परावर्तन के पश्चात किस तरीके से कितने स्थितियां हैं जिसके द्वारा इमेज बनते हैं, तो इसके बारे में हम पढ़ाई करेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो गोलीय दर्पण जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था उसमें कई कंडीशन होते हैं। पहला, हम अवतल दर्पण के बारे में बात करते हैं, तो अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनने की स्थितियां, प्रतिबिंब बनने की स्थितियां। ठीक है स्टूडेंट, तो अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनने की स्थितियों के बारे में हम पढ़ाई करेंगे। तो स्टूडेंट, पहली जो स्थिति होती है अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनने की, वो होती है जब वस्तु कहाँ पे रहे, अनंत पर रहे। तो स्टूडेंट ये रहा आपका एक अवतल दर्पण, इस तरीके से एक अवतल दर्पण ड्रा कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक ठो ये मुख्य अक्ष, ये आपका P होगा, ये आपका F होगा और ये आपका C होगा। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरीके से एक ऑब्जेक्ट है जो कि अनंत पर रखा गया है, ये मुख्य अक्ष से बहुत दूर अनंत पर है। तो हम जानते हैं अनंत पर रखी हुई वस्तु से या किसी वस्तु से इस तरीके से अनंत से चलने वाली प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के समांतर होती है। तो एक किरण इस तरीके से आएंगी और ये फोकस से होकर चली जाएंगी। अनंत से दूसरी प्रकाश की किरण जो आएंगी वो भी किस तरीके से होंगी, समांतर होंगी। यानी अनंत से चलने वाली तमाम प्रकाश की किरणें क्या होती है, मुख्य अक्ष के समांतर होती है। ये सभी प्रकाश की किरण दर्पण से परावर्तन के पश्चात फोकस पर आकर मिलेंगे। इस तरह से वस्तु का जो प्रतिबिंब होगा, वस्तु की स्थिति, वस्तु की स्थिति, उसके बाद प्रतिबिंब, प्रतिबिंब। ठीक है, प्रतिबिंब के बारे में स्टूडेंट हम लोग तीन चार बातें की पढ़ाई करेंगे। पहली तीन बातों के बारे में पढ़ाई करेंगे। पहली है स्थिति, दूसरा है प्रकृति और तीसरा है आकार। ठीक है, तो वस्तु के स्थिति के आधार पर ये तीनों बातें डिफाइन होंगी, तीनों बातों के बारे में पता चलेगा स्टूडेंट। इस तरीके से हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस तरीके से इस तरह सारणी बना लेते हैं और हम देखते हैं कि ये अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनने की कुल कितनी स्थितियां पाई जाती है। ठीक है स्टूडेंट, तो ये रहा आपका वस्तु जो है स्टूडेंट वो रखा है आपका। यहाँ पे हम अगर क्रम संख्या ले लेते हैं तो पहला क्रम संख्या होगा यहाँ पे वस्तु की जो स्थिति होगी वो पहला कहाँ पे होगी, अनंत पर। वस्तु स्टूडेंट, वस्तु कहाँ पर है? अनंत पर है। जब अनंत पर है तो प्रतिबिंब देखेंगे तो कहाँ पे बनेगा स्टूडेंट? जैसा कि हमने फिगर में देखा, अनंत से चलने वाली प्रकाश की किरणें इस तरीके से मुख्य अक्ष के समांतर मानी जाती है, जो दर्पण से परावर्तन के पश्चात कहाँ से होकर जाएंगी? फोकस पे। तो वस्तु जो रखी है वो अनंत पर रखी है, तो उस वस्तु का प्रतिबिंब जो बनेगा, प्रतिबिंब की जो स्थिति होगी वो कहाँ पे हो रही है? देखिए ये फोकस पे, फोकस पे प्रतिबिंब बन रहा है तो उसकी स्थिति होगी फोकस पे। प्रकृति का मतलब होता है आभासी या वास्तविक। तो स्टूडेंट जो आभासी, जो छोटा प्रतिबिंब बनता है, जो उल्टा प्रतिबिंब बनता है उसके लिए आभासी और सीधा के लिए वास्तविक होता है। तो यहाँ पे बिंदु के आकार का बनेगा, एकदम छोटा बनेगा, तो यहाँ पे मान लिया जाता है कि ये उल्टा बनेगा, वास्तविक बनेगा। वास्तविक, वास्तविक का मतलब होता है उल्टा, ठीक है। और इसकी जो साइज होगी वो कैसा होगा? देखो एकदम बिंदु के आकार का, बिंदु के आकार का। इस तरीके से पहला वाला बात हुआ। दूसरा वाले में बात होगा स्टूडेंट, दूसरा जो कंडीशन है वो ये है कि यदि वस्तु कहाँ पर हो, वस्तु इस तरीके से, ये आपका एक कौन सा दर्पण है, ये अवतल दर्पण है। इस तरीके से यहाँ पर ये P है, ये F है और ये C है, और ये जो ऑब्जेक्ट रखा है इनफाइनाइट, अनंत और C के बीच में रखा है। तो जो ऑब्जेक्ट होगा वो कहाँ पे होगा, वस्तु की स्थिति जो होगी कहाँ होगी, अनंत व सी के बीच, अनंत व सी के बीच। इस तरीके से अनंत और सी के बीच में आप वस्तु रखेंगे तो यहाँ पे हम प्रकाश की इस तरीके से भेजते हैं, एक मुख्य अक्ष के समांतर भेजेंगे तो ये कहाँ से होकर जाएगा स्टूडेंट, फोकस होकर जाएगा, ठीक है। और ये जो दूसरा वाला है, अगर हम इसे प्रकाश की किरण सी से भेजेंगे तो ये दर्पण से परावर्तन के पश्चात उसी रास्ते से वापस हो जाएगा। इस तरीके से पूरी वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ पर बनेगा, ठीक है। कहाँ पे बनेगा, सी और एफ पे। तो जो प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब की जो स्थिति होगी सी व एफ के बीच, ठीक है। और इसकी जो स्थिति होगी देखिए यहाँ पे सीधा है तो यहाँ पे उल्टा है, और उल्टा होगा तो क्या होगा, वो वास्तविक होगा। और वस्तु देखो इतना बड़ा है, प्रतिबिंब इतना छोटा बन रहा है, तो ये कैसा बनेगा, वस्तु से छोटा, वस्तु से छोटा। इस तरीके से ये रेज डायग्राम है, ये उसकी सारणी आपको याद रखनी होगी। कंडीशन नंबर तीन हम देखेंगे स्टूडेंट, वो होगा क्या, इस तरीके से हम देखते हैं जब प्रतिबिंब वस्तु इनफाइनाइट और सी के बीच में रखा होगा तो प्रतिबिंब जो बनेगा वो सी यानी वक्रता केंद्र व फोकस के बीच में, देखिए यहाँ पे बन रहा है वक्रता केंद्र फोकस के बीच में, तथा उसका जो प्रकृति होगी वो प्रतिबिंब की जो प्रकृति होगी वो कैसी होगी, वास्तविक। क्यों, क्योंकि वो उल्टा बन रहा है। देखिए यहाँ पे सीधा है, यहाँ पे उल्टा है, मुख्य अक्ष के ऊपर सीधा नीचे उल्टा माना जाएगा। और ये देखिए इसकी साइज जो है इतना बड़ा है कुछ सेंटीमीटर, यहाँ पे उसकी साइज छोटी छोटी है, तो वस्तु से उसका जो आकार होगा प्रतिबिंब का यह क्या होगा, वस्तु से छोटा माना जाएगा, ठीक है स्टूडेंट।